इस वक्त हम पटना में वीरचंद पटेल पथ पर जदयू दफ्तर के ठीक बाहर खड़े हैं। यहाँ पर देखिए बिहार के कोने कोने से विशेष शिक्षक पहुंचे हैं, विभिन्न मांगों को लेकर यहाँ ये लोग पहुंचे हैं। सीएम नीतीश से मिलना चाहते हैं, JDU कोटे के मंत्रियों से मिलना चाहते हैं। इन लोग के हाथ में डॉक्यूमेंट्स भी है, हम इन लोगों से बातचीत भी करेंगे। ये लोग बाहर खड़े हैं। क्या नाम है आपका?
जी, कौशल कुमार तिवारी।
कौशल जी, कहाँ से आप आए हैं?
मुंगेर जिला से आए हैं।
क्या करते हैं?
हम विशेष शिक्षक हैं, दिव्यांग बच्चों को पढ़ाते हैं।
हाँ हाँ।
और हम लोग अपनी मांग को लेकर के बिहार बिहार सरकार ने विशेष शिक्षकों का पद सृजित किया हुआ है बहत्तर सौ। हम लोग कल भी आए थे अपनी मांग को लेकर के उस पद पर। हम विशेष शिक्षकों की संख्या पूरे बिहार में लगभग एक हज़ार की संख्या है। सरकार से हम लोग यह बार बार मांग किए हुए हैं कि हमारा उस पद पर सामंजन करके बाकी शेष पदों पर आप नियुक्ति करिए।
कितना दिन से आप लोग नौकरी में हैं?
जी, हम लोग अट्ठारह वर्ष से कार्यरत हैं।
आप समायोजन चाहते हैं?
जी, हम अपना प, अपने विशेष शिक्षक के पद पर सामंजन।
यहाँ कोई सुन रहा है कि नहीं आपकी?
जी, यहाँ कल हम लोग आए थे, लेकिन उन्होंने कहा कि हम संगठन का काम देख रहे हैं, यह काम जो है मंत्रियों का है, यह काम जो है जी, कल लौटा दिया गया और आज हम
आप लोग को यहाँ से लौटा दिया गया। आज फिर उम्मीद में आए कि किसी से भेंट हो जाए।
फिर आए हैं। हमें पता चला है कि आज मुख्यमंत्री जी इस कार्यालय में आएंगे। हम अपनी मांग को लेकर के आए हैं, देखते हैं कि हमारी मुख्यमंत्री जी हमारी मांग को, हमारी हाँ, हमारी बात को सुनते हैं कि नहीं सुनते हैं।
मतलब शिक्षा विभाग से लेके अपर मुख्य सचिव के के पाठक से मिलने की कोशिश की है?
जी, के के पाठक से हम लोग तीन बार तीन बार मिले हैं। के के पाठक ने हम लोगों को मौखिक आश्वासन दिया है कि आपका सामंजन होगा, हम करेंगे, लेकिन के के पाठक सर जो है क्यों विलंब किए हुए हैं, यह बात नहीं समझ में आ रही है।
बार बार आप लोग को दोहराया जा रहा है।
जी, हम लोगों को।
मतलब अब आप लोग इस उम्मीद में आए हैं कि जदयू दफ्तर में सीएम नीतीश या बड़े मंत्रियों से भेंट हो जाएगी तो कुछ रास्ता निकल सकता है, आपको लग रहा है। लेकिन कल तो किसी से भेंट हुई नहीं, उल्टा लौटा दिया गया।
हम लोग सत्रह वर्षों से इसी आस में सर बैठे हुए हैं और से बच, दिव्यांग बच्चों को सेवा दे रहे हैं कि जब कभी भी विशेष शिक्षा की बहाली, नियमित बहाली होगी तो सबसे पहले प्राथमिकता हम लोगों की होगी। लेकिन आज ऐसी स्थिति है कि हम लोग शिक्षा विभाग और अन्य कार्यालयों का दफ्तर लगा चक्कर लगाते लगाते थक गए हैं सर। और आज हम आए हैं कि अगर हमारे नुमाइंदे अधिकारी जो के जो बॉस होते हैं, जो सरकार के मंत्री हैं, वो यहीं बैठते हैं, शायद वो हमारी बातों को सुन ले।
कहाँ से आए हैं, क्या नाम है?
हम जिला जमुई से नरेंद्र कुमार हुए,
जमुई से आए हैं। क्या है आप?
विशेष शिक्षक हैं सर।
और क्या क्या काम रहता है आप लोग का इसमें?
हमारे जिम्मे कि दिव्यांग बच्चों के शैक्षणिक अनुसमर्थन के साथ साथ उन लोगों के पुनर्वास सेवाएं भी होती है। उन लोग बच्चों के लिए जो ट्राई साइकिल हो, व्हील चेयर हो, किसी भी तरह के श्रवण यंत्र हो या अन्य तरह के घर जा करके उनकी शल्य चिकित्सा से लेकर के अन्य पुनर्वास सेवाएं तक भी हम लोग उपलब्ध करवाते रहते हैं। यानी एक भी दिन हम लोग छुट्टी नहीं ले पाते हैं उन बच्चों के लिए। सिर्फ कि हम अपने तन मन धन से इसी सेवा में इसीलिए जुटे हुए हैं कि जब भी नियमित बहाली आएगी तो हमारी प्राथमिकता सर्वप्रथम होगी। और सरकार के कोई अधिकारी हमारी बात तो पत्र तो ले लिए हैं, लेकिन आज तक हमसे बात करने को तैयार नहीं कि आखिर हमारी क्या उपयोगिता रहेगी।
कोई बात नहीं कर रहा। आप लोग जदयू दफ्तर का चक्कर काट रहे, लेकिन यहाँ भी तो आप लोग का नहीं सुना जा रहा है।
जी नहीं सुना जा रहा है हम लोग का।
कहाँ से आए हैं आप?
हम भागलपुर जिला से आए हैं, जय कृष्ण दुबे।
जी।
लगता है कि मुख्यमंत्री से मुलाकात हो पाएगी या कोई बड़ा मंत्री आपकी मदद करेगा? आपको लग रहा है आप लोग तो बाहर खड़े हैं।
आशान्वित हैं हम लोग, उस, उसी आशा में आए हैं यहाँ पे कि बात हो और हम लोग की बात सुने।
क्या सत्रह साल से आप लोग हैं कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, चाहते हैं कि परमानेंट नौकरी मिल जाए?
जी जी, हम लोग का अधिकार है। हम लोग सत्रह वर्ष से लगातार इस पे कार्य कर, कर रहे हैं। अगर नियमित बहाली आई है तो उसमें पहला अधिकार हम ही लोग का बनता है।
कितना तनख्वाह मिलता है अभी?
अभी हम लोग को मात्र मानदेय चौदह हज़ार सात सौ दिया जाता है।
कोई बढ़ाने की मांग है?
जी।
कितना चाहते हैं?
हम लोग का नियमित बहाली होना चाहिए और जो नियमित सामंजन होगा उसमें जो मिलेगा हम लोग।
तो कितना मिलता है, कुछ आइडिया है आपको?
जी, पैंतालीस हज़ार उसमें।
अभी चौदह हजार मिल रहा है।
जी, चौदह हज़ार सात सौ रुपये।
अच्छा, और भी हम विशेष शिक्षक से जो है बातचीत करेंगे। बिहार में कितनी संख्या है आप लोगों की?
एक हज़ार सैंतीस।
पूरे बिहार में, पूरे बिहार में है। आप कहाँ से हैं, क्या नाम है?
नहीं सर के <clears throat> हम आए पटना से।
हाँ, क्या नाम है?
विजय कुमार।
विजय कुमार। इस उम्मीद में आए हैं कि कोई मिल लेगा और रास्ता, लेकिन अब तक तो कोई मदद आप लोग का नहीं किया।
हाँ। कोई मदद नहीं किए सर अभी तक।
हाँ।
समंजन के आस में हम लोग इधर से उधर भटक रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई उम्मीद ही नहीं दिख रहा है।
अपर मुख्य सचिव के के पाठक हैं शिक्षा विभाग के, एक के बाद एक कई आदेश जारी कर रहे हैं। शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है, शिक्षा व्यवस्था बेपटरी है, उसको पटरी पे लाने की कोशिश है, तो के के पाठक कोई मदद नहीं की है?
के के पाठक से सर हम लोग मुलाकात किए। के के पाठक सर यही कहते हैं आप लोग की फाइल हम देखते हैं, यही कह के आश्वासन दे के लौटा दिया जाता है।
हाँ।
तब से एक महीना डेढ़ महीना से ऊपर हो गया, कोई कार्रवाई नहीं हो, ना फाइल देखे सर।
बस आश्वासन दे रहे हैं पाठक जी।
बस आश्वासन दे दिया सर।
कहाँ से आए हैं आप?
हम गोपालगंज से आए हैं, कमलेश प्रसाद गुप्ता।
आप थोड़ा आगे आइएगा, आपके हाथ में भी डॉक्यूमेंट्स है। देखिए विशाल जी थोड़ा दिखा दीजिए। ये सब विशेष शिक्षक हैं, दिव्यांग विकलांग बच्चों को पढ़ाते हैं, परेशान हैं, कई जगह का चक्कर लगा लिए, इन लोगों की कोई मदद नहीं कर रहा है। अब थक हार के लोग जदयू दफ्तर के बाहर आके खड़े हैं कि मुख्यमंत्री जाएंगे तो उनसे मिलेंगे, चाहे बड़े अधिकारी से। और जदयू दफ्तर ये लोग कल भी आए थे, लेकिन कल लौटा दिया गया था। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम उमाकांत सिंह हुआ, कटिहार से।
आप कहाँ से आए? कटिहार, कटिहार से आए हैं।
जी, बीआरपी हैं वहाँ, समावेशी शिक्षा।
हाँ, हाँ।
और हम चाहते हैं कि सरकार हमारी जो पात्रता परीक्षा के लिए जो निकाली है बहत्तर सौ सीट का, उसमें हमारा समंजन कर दिया जाए और समंजन करने के उपरांत जो सीट बच जाती है छः हज़ार समथिंग, उस पर नियमित नियुक्ति कर दिया जाए। हमारा सिर्फ ये मांग है।
लेकिन एजुकेशन व्यवस्था को टाइट करने के लिए, ठीक सब कुछ ठीक करने के लिए शिक्षा विभाग तो एक से एक आदेश निकाल रहा है, बीपीएससी के जरिए भी बहाली हो रही, तो आप लोग पे क्यों नहीं ध्यान दिया जा रहा है?
जी जी जी,
ये सब क्या सिर्फ हवा हवाई बातें रहती हैं?
सिर्फ हवा हवाई बातें हैं सर। और इस क्षेत्र में समावेशी शिक्षा के प्रति सरकार की नज़रिया सही नहीं है। उस नज़रिए को ठीक करने के लिए हम लोग चक्कर लगा रहे हैं और धरना पर बैठे हैं, ताकि इस बार मांग पूरा जब तक नहीं होगा तब तक हम लोग वापस नहीं लौटेंगे।
ठीक है, तो देखिए, तो ये लोग देखिए जदयू दफ्तर के आगे खड़े हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, हमारी मांगे पूरी करो तरह के नारे लगा रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं कि हम लोग जदयू दफ्तर के भी चक्कर काट रहे हैं, लेकिन हम लोग से कोई मिल नहीं रहा है। कल भी हम लोग आए थे, हम लोगों को लौटा दिया गया। ये लोग चाह रहे हैं कि इन लोगों को परमानेंट नौकरी दी जाए, चौदह हज़ार तनख्वाह मिलती है, इसको बढ़ाया जाए, गैर शैक्षणिक कार्यों में इन लोगों को भी लगा दिया जाता है। तो ये लोग चाह रहे हैं कि उस पर भी जो है रोक लगाई जाए। ये बताइए, गैर शैक्षणिक गैर शैक्षणिक कार्यों में भी लगाया जाता है?
ना, हम लोग शिक्षक नहीं है सर, हम सोशल वर्कर हैं। जी।
अच्छा, ये बताइए, गैर शैक्षणिक कार्यों में भी लगाया जाता है?
गैर शैक्षणिक कार्यों में तो हमेशा सर लगाया जाता है। हमारे यहाँ हम गया जिला में हैं, शैलेंद्र कुमार मिश्रा आर टी हम वहाँ पर हैं, विशेष शिक्षक हैं। वहाँ पर जो है ये पूजा होता है, वहाँ पर दंडाधिकारी के रूप में लग दिया लगा दिया जाता है पितृपक्ष पूजा वाले में जो है। और गया कॉलेज में जो है इग्नू का परीक्षा हो रहा था, उसमें भी हमको जो है मजिस्ट्रेट का ड्यूटी मिला था, दंडाधिकारी का ड्यूटी मिला था, जबकि मेरा वेतन मात्र चौदह हज़ार सात सौ है और जिसके ऊपर हमको मजिस्ट्रेट बनाया गया था।
गैर शैक्षणिक कार्यों में भी ड्यूटी नहीं लगाई जाए, ये भी मांग है, ये भी मांग है।
हमेशा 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 गैर शैक्षणिक कार्यों में लगाया था। पहले गैर शैक्षणिक जो करना करें, लेकिन हम लोगों का समंजन होना चाहिए। सत्रह साल से सर हम इसमें चक्कर खा रहे हैं, दौड़ रहे हैं। हम लोग विशेष शिक्षक हैं, दिव्यांग बच्चों को पढ़ाते हैं।
ठीक है, तो देखिए तमाम मसलों पर जो विशेष शिक्षक हैं वो हमसे बातचीत कर रहे थे। चाहते हैं कि इनकी मांगों को जल्द पूरा किया जाए। कैमरा पर्सन विशाल के साथ शशांक कुमार, ABP न्यूज़, पटना।